यह सरकार मेरी है क्योंकि सध्ता पर लाने कांग ते हम लोगों में किया राजकरमी का दरजा सानाय रहा हैं हमदी पाने का हतार है और पाएंगे हम को अगर साडुक से सदं पर जाना होगा तो जाएंगे रेंगें पर रेंगें कि अमसे कं प्रवाइस टन नहीं मां नहीं मिलेगा तो फिर से भाइफ से तरह तहाथ हम लोग आने वाले नहीं और सरकार को अल्टिमेटम और वेतनमान के सिवा और कोई विकल्फ हमारे पास है नहीं कि रोज हमारे साथी मर रहे कफन के लिए भी हमको चंदा करना पड़ रहा है तिस सरकार को डूब बनना चाहिए जारकंड राजिय प्रसिक्षित सहायक अध्यापक संकी बैठक 15 नवंबक तक मांग पूरा नहीं होने पर सरकार को खार फेकने को दीचेतावनी वेतनमान को लेकर आंदुलन की मूर में है सहाय का ध्यापक संग जारकंड राजिया प्रसिक्षित सहाय का ध्यापक संग की बैठक बाबा घाट परीसर में हुई जिसके अदिक्षिता कारेकारी जलादिक्ष राजिश कुमार सिंग और गोपेंदर यादम ने सहाय का ध्यापकों ने एक स्वर में कहा कि 15 नवंबर तक उनकी मांग पूरा नहीं किया जाता तो सरकार को खार फेकने की तैयारी की जाएगी प्रदेश महा सचीफ सुमन कुमार ने कहा कि सहाय का ध्यापकों में सरकार गिराने और बनाने को छमता है यही कारण है रगूवर सरकार को गद्धी छोड़ना पड़ा उन्होंने कहा कि चुनाव की समय हेमन सोरन के द्वारा वेतनमान को लेकर फायदा किया था लेकिन चार साल बीद गया इस पर सरकार कोई पहल नहीं की गई है अगर 15 नमबर तक सरकार उनकी मांग पूरा नहीं करती है तो रगूवर सरकार की तरह हेमन सोरन सरकार को भी उखार फेका जाएगा उन्हों निकाह की मोके पर कारेकारी जरादिक्षिम राजिश कुमार सेंग, कोमोद कुमार सेंग, गोपिंद्र कुमार यादाुसे, चतरा जिले के अन्ने धनबाद, बोकारों के साहय कर द्याखक अपस्ति थे चतरा से अमित कुमार सिंगी रिपूर्ट जो सरकार आज बनी है उसके पूरु में जब माननी एहमन स्वरेन हर सभा में जाकर के इनकी सरकार बनने के बाद तीन मां के भीतर बेतनमान अस्थाय करन समान काम का समान बेतन देने की बात हर सभा में ने कही और समिदा समाद दुमका में जब हम लोग इंका स्वागत किया और चुना के पहले इनका माला पहना दिया कि जब समान का समान बेतन मान आप यहां के तमाम साह का ढ्यापकों को देएंगे तो भीकल आपकी सरकार बनाने में मदद करेंगे और हमलों ने मदद किया, तहए दिल से मदद किया दिन रात मे أيनत कi और आज सरकार उपीय की वनी उसमय माननी हेमन स्वरेन हम लोगों को जो बात कहे आज उखारा नहीं उतरे चोटी चोटी बातों को लेकर के हमलों को मुश्कुराने का मुखा दिया निमावली दिया, हमें 4% के बिर्धी दी, आकलन परिच्छा हम लोग पास किये, आप सरकार इसको गंभीरता से ले, बेतनमान हमारी मांग है, लगातार मांग किये, 2018 में रगवर सरकार के समय में हम लोग 27 सहीदी दी, अपनी कुर्बानी दी, हम लोग जेल गए 307 अपने महला बहन के साथ, हम लोग 22 दिन होटवार जेल में हम उस बिसाक्त दिनों को काटा है, यह तमाम जो बिंदू पर हम लोगों ने जब अपना आंदोलन टाई किया, आंद हम लोग से काम लिया, हम लोग का महनत लिया, कि आपको बेतनमान देंगे, बेतनमान पाना मेरा हक है, मेरा अधिकार है, और मैं बता दूँ, यह का कर चत्रा की धर्ती पर से जा रहा हूं, कि मैं हम लोगों ने अपनी कुर्बानी बेतनमान के लिए दिया था, 26 की कुर्बा बेतनमान के लिए दिया था अपनमान सम्मान सभीमान बचाने के लिए दिया था इस सरकार से कल्यानकारी सरकार है यह सरकार मेरी है क्योंकि सत्ता पर लाने का काम सबसे पहले हम लोगोंने किया और उस समय को आद कीजिए कि रगवर सरकार के समय कोई विपक्ष होता था तो व एक किरित मोर्चा उसमस्में थी और वह संग होता था विपक्च का भुमिका निभाया उस सरकार को खारकर फेकने का काम कि अताना साही रवय्या को कुशिश किया प्रियास किया उसका नतीजा परिनाम भी आपका सामने है इस सरकार से हम गुहार लगाने आएं, कि आप जो वादा करके सत्ता पराए हैं, पराशिचकों के सहयोग से आप बेतनमान हमें दीजिए, हम आकलन पास एक तीस सारे एकलन पास हैं, आकलन नेशा आकलन, जो साइध हमको 10% से ज्यादा पास नहीं करने का साजी जो पदाधी का उन रचा था, उसको दरकिनार करते हैं, उने 75% सत्म रोजल दिया, और हम अब बिहार के तरज पर, वहाँ जीस तरह से टेट को, और आकलन को, जीस तरह से दच्छता को, सम्तुल मानते हुए, सारा अधिकार, वहाँ बेतनमान का अधिकार, राजकर्मी का दरजा, सारा दे रहा है, हम भी पाने का हतार है, और पाएंगे, हमको अगर सारक से सदन तक जाना होगा, तो जाएंगे, आंदोलन करना होगा, आंदोलन करेंगे, कुर्बानी देने के फिर से कुर्बानी देंगे, लेकिन हम, अपना धिकार, अपना मान, अपना सम्मान, और जो साइध साथ बीडियो होगा आप देखे कि कीस तरह से हम बेतनमान वो दियंकि तरस रहे है और हम लोग पाने के लिए तरस रहे हैं सरकार को आदे लाना चाहते हैं कि हैमांत भाइया आप मेरे हैं हम के हैं आप हमारा दुक dachte दर्द को समझते हैं आज हमको इतना मांदे नहीं मिलता है कि अपने बच्चों को अपने परिबार को अपने आपने माँ-बाप को इलाज हम अच्छे तरह से करा सकें आप मेरे बारे में सोचिए मैं ज्यादा कुछ नहीं मांगता लेकिन कम से कम बिहार तो दे दीजिए जो यूजित सीचों को हम मिलता है वो तो दे दीजिए हमको समझन मत करिए लेकिन जो राज कर्मी का दर्जा वो तो दे दीजिए हम इतना बड़ा जो जैक ने एक्जाम लिया और एक्जाम लेने के बाद आए 31,000 साय का ध्यापक और जो पर सीचित हैं उनको भी मुका क्योंकि बिहार हर कटिगरी के लोगों को बेतनमान दे रहा है मैं किसी एक साथी को छोड़ना नहीं चाहता मैं हमारा संग सभी के लिए बेतनमान के लाए लड़ रहा है मन सम्मान के लड़ रहा है इसलिए आचात्रा की धर्ती पर कहने आए कि संगतित रहिए और इस सरकार इस उमीद है कि बेतनमान मिलेगा और अगर बेतनमान नहीं मिलेगा तो फिर से वही हुंकार दुजा ठार का मारम अधुने पर चलेगा और लेकर रहेंगे यही बात हम आगाज करने के लिए आयें दैन्दवाद सुमन कुमार जारकंडाग प्रसिशित साग अधयापक संग डर्दान सची आज चत्रा जिला में हम लोग संगठन को मजबूत करने आये हैं और चत्रा जिला के साथियों को जगाने भिए आये हैं जिस दिशां में हम लोगis चले थे में रगोवर सोर्कार के खिलाप लोग लड़े थे मुंहले और अगोवर सोर्कार को हम ले उखाद कार आज अगर हम शुरकारushar avere फिर हाती तो हम लोगों फिर एक बाद पढना पड़ेगा पूरा करने में रहे हैं और कि नहीं साथ बिल्लाब इस और देट प्रतिशत साय का द्यापक पास हो गए यह बड़ी खुशकबरी है लेकिन अब हमारा अगला जो कदम बढ़ेगा वेतनमान के लिए हम बढ़ेगा और वेतनमान के वादे के साथ सत्ता में आई है तो वेतनमान हमको चाहिए और सरकार को इस बैठक के बाद हम लोग तीन तारी को सरकार क्वालिटीमेटम देने जा रहे हैं कि अब हमारा काम अगर नहीं होगा तो 15 नॉमबर के बाद फिर हम लोग आपके यहां घेरा डालो डेरा डालो के तहट हम लोग आने वाले हैं और सरकार खिराप लड़ाए लड़ेगे तमाम साथी जो आज हम लोग विभीन पर कि किसी से आब समयन नहीं है क्योंकि रोज हमारे साथी मर कफन के लिए हमको हैं हम कितना आपने साथ यह फोग अपने बच्चों को देख रहे हैं असहृ बर्य नाजोस है फ्रहें हम अपने ही पाशे अपने ही पश्मकाश क। करियार है लेकिन सरकार एक तरफ जब से सिच्छा मंतरी हम आनने हमन सुरेन कारेबार समाला है यह विभाग बिल्कुल टूवर हो गया जिसको गयते हैं तूर हो गया कोई सुनने वाला नहीं है कोई देखने वाला नहीं है तो हम अब यह अब हमारा देहर का बांद पूट रह है कि सरकार अब निंज कुम करने इन नींसी जागे और हमारा काम करें अन त्यक्त फिर उलग्लान होगा उलग्लान होगा कि मौमद सेख्षिधि की परदे सथिभामरों मेरा नाम पिंकी राय है हम प्वकाड़ों, महिला मुर्चा किसर Rajaya कि हमको तो हमनसुरेण जी से माननी है मुखमंतरी जी से उमीद है कि वो करेंगे ठीक है अब यह लोग बोल रहे हैं संदवारी लोग 3 तारी को बैठेंगे तो हम लोग बैठेंगे देखते हैं मांगे क्या कहते हैं नहीं कहते हैं उस पर फिर बात आगे बढ़ेगी लेकिन आभी तक एक जो भी है चोट जोटा ही मुसकान दिये हैं चहरा पर ऐसा नहीं की नहीं कह सकते हैं कि वो उंहीं कि राज़े मीली तो यही बात है शर्फ आगे जो भी होगा हम लोग आप लीवोगा वह तो वह तो बेतनमान की मांग है वो तून को देना पड़ेगा रहा हमको लगता है कि वह जाते जाते देके जाएंगे इतना थो यह उमीद है उन से कि चत्रा की धर्ती आजादी के समय से बीरों की धर्ती रही है और आज चत्रा से उल्गुलान होगा और जिस तरह 2018 में हम लोग ने रगवर साही को खतम करके नया सत्ता अस्थापित करने का काम किया 2019 में हम लोग अगर हमारी काम नहीं होती है तो 2019 में 2024 में हम लोग धेमन साही को भी समात करके नया सत्ता अस्थापित करेंगे मित्रो इचत्रात की धर्टी से जो उल्गुलान हुई है हमारे परदेश के नित्रित करता लोग समन में अस्थापित में लगे हुए हैं और निश्चित तोर पर 15 नवंबर के पहले हमारा समन में अस्थापित होगा और हम राची की धर्टी को उसी तरह से फिर जाम कर देंगे उसी तरह से अंजाम देंगे कि वहीं से उल्गुलान सत्ता का परिवर्तन हो जाएगा और मैं विश्वास दिलाता हूँ प्रदेश कमीटी को कि चत्रा की धर्ती का उल्गिलान पूरे जार्खन में आग की तरह फैलेगा और ऐसा फैलेगा कि सत्ता परिवर्तन के लिए किसी को कहीं जाने की आओ सकता नहीं होगी हम लोग वो सकती हैं कि निर्मान और परले हम लोगों की गोत में वस्ती है हम लोगों ने परले भी दिखाया है और निर्मान भी दिखाया है हम सरकार से हम लोगों को काफी उमीद है अगर ये उमीद हम लोग को नाउमीद में बदल गया है तो हम लोग सत्ता परिवर्तन करने के लिए काफी हैं मुख्य मांग यह सरकार आई थी सरकार के घोसना पत्र में था कि हमारी सरकार बनने के बाद तिन मां के मंदर हम आप लोगों को बेतनमान काताफा दे करके सबके घरों में खुशी लाएंगे चार साल बितने वाला है राने वाला वर्स चुनावी वर्स होगा अगर सरकार इसमें हम लोग को बेतनमान अमतिम वर्स में नहीं देती है तो हम लोग इसके विरूद सब्सक्राव दही सरकार की होगी